दोस्तों, Indian railway finance corporation limited यानी irfc की बात करें, स्टॉक ने आज कमाल ही कर दिया। बिल्कुल एक all time high, fresh high बनाने को तैयार हो चुका है। उस लेवल तक पहुंच चुका है स्टॉक जो पुरानी हाई थी उसके आसपास तो पहुंच ही चुका है। यानी जल्द ही यहाँ पे एक नई तेजी हम देखते हुए इस स्टॉक को 200 को क्रॉस करते हुए देख सकते हैं। तो ये जो तूफानी तेजी बनी इसके पीछे वजह की जो अब सिग्नल दिखाई दे रहे हैं कि एक स्टेबल गवर्नमेंट फिर से आ रही है और इसने पूरा माहौल पलट दिया है। जो बीच में थोड़ी सी टेंशन दिखाई दी उस पर अब एक तरह से वो पीछे जाते हुए दिखाई दे रही है। और जो रेलवे के जो प्रोजेक्ट जो अनाउंस हो चुके हैं वो सारे प्रोजेक्ट समय पे कंप्लीट होंगे और नए प्रोजेक्ट तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। तो इसी ने अब आगे आने वाले समय के लिए इन रेलवे के शेयरों के लिए बहुत बड़ी एक अपॉर्चुनिटी तैयार कर ली है। दूसरी तरफ रेल विकास निगम लिमिटेड की बात करें तो आज एक फ्रेश हाई इसने बना दी है ज़बरदस्त, और स्टॉक पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से लगातार दौड़ रहा है। और इसके पीछे वजह यह भी है कि इनके जो रिजल्ट काफ़ी शानदार इस बार रिजल्ट है जिसका भी असर देखने को मिला। तो ब्रोकरेज हाउस क्या कह रहे हैं, कहाँ तक स्टॉक जा सकता है और क्या इस समय खरीदारी की जा सकती है, सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो अभी लगभग 11 बजे के आसपास का टाइम है। rvnl की बात करें तो स्टॉक की शुरुआत पॉजिटिव हुई 343 पर, क्लोजिंग थी कल की 341 पर और जो लो है वो 341 का बना, यानी कल के लेवल तक स्टॉक गया। लेकिन वहां से जो उसने दौड़ लगाई 374 का बम्पर हाई देखने को मिला। एक ही दिन में तूफानी तेजी निचले लेवल से स्टॉक जबरदस्त दौड़ा और आप देख लो कि इस समय 368 के आसपास ट्रेड कर रहा है स्टॉक, जबरदस्त तेजी देखने को मिली यानी 8% के आसपास की। और आप देख लो कि ये दोनों रेलवे के शेयर irfc और rvnl वॉल्यूम टॉपर बने हुए। तो irfc की बात करें तो irfc नंबर 2 पे है ज़बरदस्त वॉल्यूम के मामले में, और देख सकते हो कि रेल विकास निगम लिमिटेड नंबर 4 पे। तो दोनों के अंदर बहुत ज़बरदस्त वॉल्यूम हो रहा है और काफ़ी बड़े फंड हाउस जम के खरीदारी कर रहे हैं। तो ये देख सकते हो कि पिछले 6 महीनों में ही रेल विकास निगम लिमिटेड ने 94% का बम्पर रिटर्न दिया, यानी आपका इन्वेस्टमेंट 6 महीनों में डबल हो चुका है। जिसने भी इसमें निवेश किया होगा वहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट को डबल होते हुए देख रहे हैं। तो आज इसने 52 वीक का एक फ्रेश हाई बना दिया है और काफ़ी तेज़ी से स्टॉक दौड़ रहा है। सिर्फ पिछले 10 दिनों की बात करें उसने 34% का बम्पर रिटर्न दिया स्टॉक ने और 6 महीनों में 94%। तो काफ़ी ज़बरदस्त स्टॉक दौड़ रहा है। और यहाँ पे ईयर ऑन बेसिस पे भी देखें तो ये एक साल पहले ये स्टॉक जो 197 के आसपास था, तो कुल मिला के काफ़ी शानदार प्रदर्शन किया है। यहाँ पे जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की तरफ से जो ऑर्डर पास किया गया जिसमें आप देखें तो उन्होंने अप्रूवल दिया है, अपॉइंटमेंट हुई है एनसी करमाली जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है गति शक्ति रेलवे बोर्ड और part time government nominee director होंगे रेल विकास निगम लिमिटेड के। और यहाँ पे देख सकते हो कि उनकी यहाँ पे अपॉइंटमेंट हो चुकी है।
अब एक जो बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है, क्वार्टर फोर का रिजल्ट कंपनी ने डिक्लेयर कर दिया। अब इसको लेकर इन्वेस्टर के साथ में यहाँ पे कॉन्फ्रेंस रखी गई। कॉन्फ्रेंस कॉल के दौरान उन्होंने क्वार्टर फोर के रिजल्ट को डिक्लेयर किया है, उनके साथ में उसको डिस्कस किया है और जो भी उसके अंदर की जो बातें हैं जो उसने वो सारी शेयर की गई है मैनेजमेंट की तरफ से और इसकी जानकारी कल एक्सचेंज को दी गई है। तो यहाँ पे इस कॉन्फ्रेंस में जो हिस्सा लिया उसमें देख सकते हो कि मिस्टर राजेश प्रसाद जो डायरेक्टर है ऑफ ऑपरेशंस है रेल विकास निगम लिमिटेड में, इसके अलावा संजीव कुमार जो डायरेक्टर ऑफ फाइनेंस है, इन्होंने यहाँ पे इसमें हिस्सा लिया और उन्होंने इसकी पूरी जानकारी जो भी है रिजल्ट की वो अपने इन्वेस्टर के साथ डिस्कस की है। अब यहाँ पे rvnl को लेकर देखो प्रभुदास लीलाधर की तरफ से जो कहा गया है कि स्टॉक एक तरह से तेज़ी से आगे बढ़ने को बिल्कुल तैयार हो चुका है और इसका जो पिक लेवल 345 का है इसको अब पार कर लिया है, तो एक नई इसमें संभावना बनने लगी, यानी स्टॉक के लिए नए द्वार खुल चुके हैं। तो यहाँ पे जो सपोर्ट बन रहा है फिलहाल 338 का, इस सपोर्ट को स्टॉप लॉस समझ सकते हो और इसमें आप खरीदारी करें और ये 370 और फिर 395 का टारगेट दिखाएगा। तो आप क्लियरली देख सकते हो कि पहला टारगेट हिट हो चुका है, सेकंड टारगेट के आसपास स्टॉक आता हुआ आपको दिखाई देगा इस समय, यानी स्टॉक बिल्कुल मजबूती के साथ आगे बढ़ने को तैयार हो चुका है। दूसरी तरफ आनंद राठी के जिगर एस पटेल का कहना है कि स्टॉक के अंदर देख सकते हो कि जो 360 का एक रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस को पार करते ही ये स्टॉक 380 तक जाता हुआ दिखाई देगा। तो यहाँ पे 330 का इसमें आप सपोर्ट समझे, इसको स्टॉप लॉस मान सकते हैं और इसमें खरीदारी करें तो ये 380 तक जाएगा। आने वाले समय जो इसकी रेंज होगी वो 310 से 400 के बीच में होगी, यानी महीने भर के अंदर अगर आप देखें महीने दो महीनों में तो ये 310 से 400 के आसपास दिखाई देगा, यानी हाईएस्ट प्राइस 400 के आसपास रहेगी और ये अगर नीचे भी ज़्यादा तो 310 तक आ सकता है। इस रेंज में आपको ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। टिप्स टू ट्रेड के ए आर रामचंद्र के हिसाब से स्टॉक इस समय बुलिश दिखाई दे रहा है, लेकिन स्टॉक ओवरबोट जोन में है और यहाँ पे देखो कि रजिस्टेंस 366 का है और स्टॉक को यहाँ पे प्रॉफिट बुक करना चाहिए जो भी इन्वेस्टर है उनको। सपोर्ट 322 का, ये सपोर्ट टूटा तो स्टॉक आने वाले समय दो सौ बावन तक जा सकता है। तो कुल मिला के ए आर रामचंद्रन के हिसाब से प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए। सबसे बड़ी बात है कि रेल विकास निगम लिमिटेड की ऑर्डर बुक बहुत मजबूत है, लगातार एक के बाद एक ऑर्डर मिल रहे और इस बार रिजल्ट भी बहुत ही शानदार रहा है। आप देख सकते हो कंपनी ने प्रॉफिट में शानदार बढ़त दिखाई है, करीब 33.2% की ईयर ऑन बेसिस पे जंप देखने को मिली है और साथ में रिवेन्यू भी अच्छा खासा बढ़ा है और कंपनी ने 2.1 रुपीज़ पर शेयर डिविडेंड का ऐलान भी कर दिया है। तो ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए अच्छा मौका है कि रेल विकास निगम लिमिटेड में खरीदारी की जाए। और शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर है, अगर आपने बहुत निचले लेवल से खरीदारी किया तो इसमें आधा आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। वैसे पूरे शेयर तो न बेचे क्योंकि स्टॉक में अभी दौड़ बाकी है। अब चलते हम irfc की तरफ। तो स्टॉक की शुरुआत पॉजिटिव हुई 177 पर, क्लोजिंग थी कल की 175 के आसपास। इंट्राडे में 175 का लो बनाया, नहीं कल के लेवल तक स्टॉक गया, लेकिन वहाँ से जो इसने दौड़ना शुरू किया तो 191 की ज़बरदस्त हाई बना दी। एक ही दिन में यहाँ पे भी बहुत बड़ा जंप देखने को मिला। इस समय स्टॉक 189 के आसपास ट्रेड कर रहा है, जहाँ पे 7.71% की ज़बरदस्त तेजी देखने को मिल रही है। अब आप देख सकते हो कि इंट्राडे का लो 175 का है, लेकिन हाई 191.6 सिक्स फाइव का। फिफ्टी टू वीक का लो देखें तो थर्टी वन है और high one hundred ninety two point eight zero का है। यानी स्टॉक ने जो अपनी ऑल टाइम हाई बने उसके आसपास तक स्टॉक पहुंच चुका है, उसको टच नहीं कर पाया, लेकिन वहां से नीचे थोड़ा है, एक ट्रिगर मिला यहाँ पे तेजी का और यहाँ पे कुछ बड़ी खरीदारी बढ़ी, तो आज फ्रेश हाई इसकी बनती हुई दिखाई दे सकती है। अगर बाजार में गिरावट नहीं आई तो आज ये नई हाई बना सकता है, तो बिल्कुल 200 में जाने को तैयार दिख रहा है। अब यहाँ पे इस बार जो रिजल्ट देखें तो रिजल्ट भी काफ़ी ठीक रहा है। रिवेन्यू यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे थोड़ा सा कम जरूर हुआ, लेकिन ईयर ऑन बेसिस पे अच्छा खासा बढ़ा है। तो मार्च 2023 में इसका रिवेन्यू 6,230 करोड़ के आसपास था, इस बार मार्च 2024 में बढ़ के 6,478 करोड़ तक पहुंच गया। वैसे दिसंबर में 6,740 करोड़ के आसपास था। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर रिवेन्यू थोड़ा सा कम जरूर हुआ है, लेकिन ईयर ऑन बेसिस पर रिवेन्यू अच्छा खासा बढ़ा है। बात करें प्रॉफिट की, तो प्रॉफिट तो ज़बरदस्त बढ़ा और लगातार बढ़ रहा है। मार्च 2023 में 1285 करोड़ के आसपास प्रॉफिट था, जो मार्च 2024 में बढ़ के 1717 करोड़ तक पहुंच गया है। बात करें दिसंबर की यानी क्वार्टर थ्री की, तो जो प्रॉफिट था 1599 करोड़ के आसपास था। तो प्रॉफिट ज़बरदस्त बढ़ा है, चाहे आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देख ले या ईयर ऑन बेसिस पे देख ले, तो प्रॉफिट में कोई कमी नहीं। और पिछले कई सालों से हम देख रहे हैं प्रॉफिट कंपनी का लगातार बढ़ ही रहा है हर साल। बीच में कोविड काल है उसके बावजूद भी प्रॉफिट कम नहीं हुआ है और यही सबसे बड़ी जीत है। तो कंपनी का खर्च बहुत कम है, लिमिटेड खर्च है, काफ़ी कम एम्प्लॉयज़ है, कोई बड़ी कॉर्पोरेट ऑफिस भी नहीं है इनकी, और सरकार इनको टैक्स के दायरे से बाहर रखे हुए, कोई प्रकार का टैक्स नहीं देना पड़ता, इसीलिए इनका बिजनेस वाकई शानदार है। अब कंपनी पर शेयर 70 पैसे का डिविडेंड भी देने जा रही है, तो ऐसे में ये बहुत अच्छा मौका है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए कि irfc में भी खरीदारी करे। लेकिन सबसे जो बड़ी बात है कि वही है कि अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हैं और आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिला तो थोड़ा सा प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइस वाले ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.